नमस्कार, आप देख रहे हैं H B N News. तो चलिए शुरुआत करते हैं पांच मिनट में पच्चीस खबरों की। भारत चीन तनाव के बीच लद्दाख में अग्रिम चौकी पर पहली बार महिला डॉक्टरों की तैनाती। कल भारतीय वायुसेना में शामिल होगा राफेल, फ्रांस के रक्षा मंत्री भी कार्यक्रम में होंगे शामिल। महाराष्ट्र के नासिक में महसूस किए गए भूकंप के झटके, तीन दशमलव दो मापी गई तीव्रता। पी एम गरीब कल्याण योजना के तहत बयालीस करोड़ को मिली अड़सठ हजार करोड़ की मदद। एन जी टी ने दिए दिल्ली के सार्वजनिक पार्कों में सिंचाई के पानी की जांच के आदेश। राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय के छात्र के मौत मामले में राजस्थान पुलिस के रवैये से सुप्रीम कोर्ट नाराज, फैसला सुरक्षित। धर्मेंद्र प्रधान ने रेल मंत्री को पत्र लिखकर किया ओडिशा से श्रमिक स्पेशल ट्रेन फिर से शुरू करने का अनुरोध। I R C T C के साइट में सेंध लगा लाखों के टिकट की हेराफेरी। महाराष्ट्र में एक दिन में बीस हजार एक सौ इकतीस कोरोना के नए मरीज, वहीं चौबीस घंटे में तीन सौ अस्सी लोगों की मौत। भाजपा के विरोध के बीच शिवसेना की नीलम गोहे दूसरी बार बनी विधान परिषद में उपसभापति। वडोदरा के अस्पताल के एक आई सी you ward में लगी आग, पैंतीस मरीजों को सुरक्षित बाहर निकाला। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में आदिवासी समूहों पर कोरोना वायरस का खतरा। नागालैंड में कबाड़ में द्वितीय विश्व युद्ध के जमाने का बम फटा, एक की मौत, चार जख्मी। एयर इंडिया ने ट्रांसजेंडर को नौकरी देने से किया इनकार, तीन हफ्ते बाद याचिका पर सुनवाई करेगा सुप्रीम कोर्ट। ड्रग्स मामले में रिया चक्रवर्ती गिरफ्तार, एन सी बी के रडार पर बॉलीवुड के कई बड़े चेहरे। रिया चक्रवर्ती की गिरफ्तारी पर अनुराग कश्यप ने दी प्रतिक्रिया, कहा सच सामने आने पर अपने आप पर आएगी शर्म। यू एस ओपन में जेनिफर ब्रैडी पहली बार सेमीफाइनल में, बोपन्ना सापोवालो की जोड़ी टूर्नामेंट से बाहर। पूर्व ऑस्ट्रेलियाई फुटबॉल कोच अल्फ्रेड रेडल का सत्तर वर्ष की उम्र में निधन। द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित athletics coach Virendra Punia corona positive. AstraZeneca के बनाए कोरोना वैक्सीन से एक व्यक्ति हुआ बीमार, कंपनी ने परीक्षण पर लगाई रोक। चीन में महज चार लाख में लीवर किडनी बेच रहे पाकिस्तानी, एफ आई ए ने लाहौर में सात संदिग्धों को दबोचा। तेहरान में ईरानी विदेश मंत्री से मिले एस जयशंकर, द्विपक्षीय सहयोग मजबूत करने पर चर्चा।
ट्रंप ने कहा कि पहली महिला राष्ट्रपति नहीं बन सकती कमला हैरिस, ये अमेरिका का अपमान होगा। सबसे अमीर अमेरिकियों में सात भारतीय, फोर्ब्स ने जारी की सूची। पाक में पत्थर खदान ढहने से बारह लोग जिंदा दफन, कुल बाईस की मौत।